Hello friends, this is Himanshu from Dev Advisory. और ये वीडियो में मैं आपके साथ Nifty पर मेरा जो व्यू है वो डिस्कस करूंगा। पहले हम ट्रेडिशनल टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से देखेंगे, फिर elliottwave के हिसाब से भी मैं क्या देख रहा हूँ वो मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करूंगा। और अभी जो रिसेंट bounce आया है यहाँ पर, वो bounce को हमने किस तरह से प्लान किया था और एक ट्रेड सेटअप में कैसे कन्वर्ट करके वो bounce को किस तरह से कैपिटलाइज किया, वो पूरा ट्रेड सेटअप भी हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ट्रेडिशनल टेक्निकल एनालिसिस का व्यू लेते हैं। ये Nifty के डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है। सो डेली की टाइम फ्रेम में आप देखिए यहाँ पर प्राइस जो है 20 एंड 50 ईएमए के नीचे है और 20 एंड 50 ईएमए का नेगेटिव क्रॉसओवर है। दैट मीन्स कि यहाँ पर नेगेटिव बायस ज़्यादा है, short to medium term trend down है ऐसा हम कह सकते हैं। बिकॉज आप आरएसआई भी देखोगे अभी जो है 40 के ऊपर आ गए, बीच में यहाँ पर 40 के नीचे चली गई थी, अभी 40 के ऊपर है, but still it is below 50। तो यहाँ पर नेगेटिव बायस ज़्यादा है ऐसा हम कह सकते हैं। और अच्छी चीज़ ये हुई है कि एडीएक्स जो एक्शन में आ रहा था वो अब स्टॉप हो गया। दैट मीन्स कि एडीएक्स जो 25 को क्रॉस करने वाला था, बिकॉज एडीएक्स जब 25 को क्रॉस करता है तब हम कहते हैं कि जो एक ट्रेंड है वो स्ट्रांग हो गया है। तो यहाँ पर माइनस डीएमआई डोमिनेंट था तो डाउन साइड का मोमेंटम स्ट्रांग हो जाता। तो ये bounce आया उसकी वजह से जो एडीएक्स एक्शन में आ रहा था वो भी अटक गया है। बट अभी भी एडीएक्स हम देखें दैट इज़ अराउंड 24। तो अब क्या है कि ये जो स्विंग लो बनाया था यहाँ पर 16,850 के आसपास, ये स्विंग लो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर ये स्विंग लो को ब्रेक कर दिया कन्विंसिंगली तो फिर क्या कि एडीएक्स वापस एक्शन में आ सकता है। दैट मीन्स कि डाउन साइड का जो मोमेंटम है वो वापस एक्सेलरेट हो सकता है। तो as per traditional technical analysis as of now हम ऐसा कह सकते हैं डेली की टाइम फ्रेम के हिसाब से कि जो ट्रेंड है वो अभी स्लाइटली नेगेटिव है। और वीकली की टाइम फ्रेम करके हम देखें यहाँ पर तो वीकली की टाइम फ्रेम में जो एक मेजर डेवलपमेंट यही है, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था यहाँ पर कि ये नीचे आने के बाद ये लोअर आई है and then this is lower low formation. तो ये स्ट्रक्चर क्या है कि थोड़ा डेटेरिएट हुआ है ऐसा हम कह सकते हैं। बट अभी भी क्या है कि वीकली में ये 20 वीक ईएमए को लास्ट वीक तो उसने ब्रेक कर दिया था, अभी हम 20 वीक ईएमए के ऊपर आ गए और कल वीकली क्लोजिंग भी है। तो ये 20 वीक ईएमए का जो लेवल है दैट इज़ अराउंड 17,216। तो ये एक वीकली अच्छा सपोर्ट रह सकता है। और वीकली के हिसाब से अभी हम देखें आरएसआई जो है 60 के नीचे है बट 40 के नीचे नहीं गई है। दैट मीन्स कि अभी भी क्या है कि वीकली का स्ट्रक्चर जो है वो इतना ख़राब नहीं हुआ है, बिकॉज यहाँ पर जो स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड था वो खाली स्लो डाउन हुआ है ऐसा हम कह सकते हैं। सो डेली के हिसाब से हम देखें तो डेली चार्ट हमें यही सजेस्ट कर रहा है कि नेगेटिव बायस है और short to medium term trend जो है इट इज़ डाउन।
और फिर मैंने जो लास्ट वीडियो था उसमें आपके साथ डिस्कस किया था कि वीकली में यहाँ पर देखिए ये जो कैंडल का लो है दैट इज़ अराउंड 16,745 और 16,700 800 एक अच्छा सपोर्ट जोन रह सकता है। और आप देखिए कि एग्जैक्टली यहाँ पर उसी जोन के आसपास से एक स्ट्रॉन्ग bounce हमें देखने को मिला है। तो हम ये लेवल से bounce एक्सपेक्ट कर रहे थे, बट bounce को प्ले करना हो तो आप ब्लाइंडली उसको प्ले नहीं कर सकते, आपको कुछ थीसिस डेवलप करनी पड़ती है या तो आपके पास कुछ ट्रेड सेटअप होने चाहिए। सो वी वेटेड पेशेंटली और फिर elliottwave के हिसाब से कुछ डेवलपमेंट थे और Squeeze का स्ट्रक्चर भी मिला, तो उसको प्लान करके हमने ट्रेड लिया था। तो अब हमने ये bounce को कैसे प्ले किया वो मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करता हूँ और गोइंग फॉरवर्ड elliottwave के हिसाब से क्या लगता है उसको भी हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं bounce को किस तरह से प्ले किया था। तो यहाँ पर देखिए ये जो है इट इज़ 60 मिनट चार्ट। तो 60 मिनट में जो थीसिस थी, यहाँ पर मैं कोई और पॉसिबिलिटीज डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, जो थीसिस मैंने डेवलप की थी और यहाँ पर ये जो फोर्थ वेव में सी वेव को हमने प्लान किया था, यहाँ पर ये जो bounce देख रहे हो आप, ये bounce को हमने प्ले किया था और यहाँ पर क्या थीसिस डेवलप की थी वो डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये जो मैंने लेबलिंग किया है 60 मिनट की टाइम फ्रेम में वो समझते हैं। तो जैसे हमने देखा था ट्रेडिशनल टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से कि 16,700, 800 ये एक अच्छा सपोर्ट जोन है और वहाँ पर bounce आ सकता है। और elliottwave के हिसाब से आप देखिए कि 60 मिनट में मैंने इस तरह से लेबलिंग किया था कि दिस इज़ वेव 1, ये वेव 2 है और यहाँ पर ये जो मूव था दिस वाज वेव 3। तो जो वेव 3 होता है, थर्ड वेव का जो नॉर्मल एक्सटेंशन लेवल होता है वो होता है 1.618 और 1.75। तो आप देखिए कि यहाँ पर ये जो bounce आया है वो एग्जैक्टली कहाँ से आया है, 1.618 का जो एक्सटेंशन लेवल है उसी के आसपास स्ट्रॉन्ग पिन बार बनाया, then we got a strong bounce और फिर यहाँ पर ये रिट्रेसमेंट आया। तो उसको मैंने इस तरह से लेबल किया था कि जो फर्स्ट bounce था दिस वाज वेव ए, फिर ये वेव बी था और ये जो मूव था दिस वाज वेव सी। तो यहाँ पर हमने सी वेव को प्लान किया था और यहाँ पर आप देखिए कि फोर्थ वेव का जो रिट्रेसमेंट आता है नॉर्मल वो कहाँ तक आता है, 0.382 या तो 0.236। तो आप देखिए कि यहाँ पर ये जो रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिला है फोर्थ वेव में दैट इज एग्जैक्टली अराउंड 0.382। तो यहाँ पर अब ये जो रिट्रेसमेंट आया था वेव बी के अंदर, तभी से मैंने ये सी वेव को प्लान करना स्टार्ट कर दिया था। I was looking for some other structure के जैसे मुझे कोई Squeeze का स्ट्रक्चर मिल जाए या तो जो इचिमोकू की मैंने मेथड आपके साथ तो ऑलरेडी शेयर की है तो वो मैं स्ट्रक्चर देख रहा था। तो सबसे पहले आप देखिए कि यहाँ पर 60 मिनट में हमें Squeeze का एक अच्छा स्ट्रक्चर देखने को मिला था। ये कल मैंने Twitter पर भी शेयर किया था कि 60 मिनट में Squeeze का स्ट्रक्चर था यहाँ पर, और ये Squeeze ऊपर की साइड में फायर हो सकती है, ऐसी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा थी बिकॉज प्राइस जो है it was above this 20 EMA line. और जिन्होंने लास्ट वेबिनार भी अटेंड किया था उनको भी मैंने बताया था कि ये जो Squeeze है ऊपर की साइड में फायर हो सकती है, ऐसी प्रोबेबिलिटी मुझे ज़्यादा लग रही है। और दूसरी चीज़ 60 मिनट में तो Squeeze थी ही, और आज क्या हुआ यहाँ पर आप देखोगे कि इचिमोकू में बहुत ही क्लीन सेटअप था। ये स्ट्रेटेजी मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है, अगर आपने वो स्ट्रेटेजी नहीं देखी है तो उसके लिंक अभी आपको राइट हैंड साइड कॉर्नर में देखने को मिलेगी, वो जाके आप देखोगे तो ये एक one of the best strategies है टू ट्रेड Nifty. तो यहाँ पर शॉर्ट टर्म स्विंग के लिए ये जो इचिमोकू का मॉडल हम यूज़ करते हैं उसमें देखिए कि बहुत ही क्लीन सेटअप था और यहाँ पर मिड कॉम्प्रेशन Squeeze थी। और 30 मिनट में भी आप जाके देखोगे यहाँ पर तो 30 मिनट में भी Squeeze का स्ट्रक्चर था। यहाँ पर आप देख रहे हो this is red dot, so nested squeeze थी, that means we had multi time frame squeeze. 60 minute में Squeeze था, 15 मिनट में Squeeze था, इवन 30 मिनट में भी Squeeze था। तो फिर क्या था कि सी वेव को हमने यहाँ पर अच्छे से प्लान किया and we were anticipating a bounce toward sixteen thou-, seventeen thousand four fifty के आसपास, और आज पूरा प्रॉफिट बुक किया। हमने पोजीशन जो बनाई थी दैट वाज अराउंड 17,150 के आसपास हमने लॉन्ग इनिशिएट किया था और 17,450 के आसपास का हमारा जो टारगेट था वो आज टारगेट हिट हो गया। अब यहाँ पर गोइंग फॉरवर्ड क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो देखते हैं। तो आप देखिए कि 60 मिनट के हिसाब से हम देखें यहाँ पर, सो 60 मिनट के हिसाब से अभी क्या है यहाँ पर कि ये डेली में तो मैंने इसको यहाँ पर, सॉरी ये बैंक Nifty का चार्ट है, डेली में Nifty को यहाँ पर आप देखिए कि मैंने ए बी सी लेबल किया था डेली में, बट जो 60 मिनट की थीसिस थी उसके हिसाब से हम समझते हैं कि ये इम्पल्सिव मूव है और यहाँ पर ये फोर्थ वेव का bounce है। So let me label this again, वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी सो मैंने वापस इसको चार्ट को लोड किया है। So let me label this again, this is 1 2 ये 3 4, और अब हम फिफ्थ के लिए नीचे जा सकते हैं बिकॉज यहाँ पर देखिए कि जो फोर्थ वेव का bounce था दैट वाज एग्जैक्टली अराउंड 0.382 के आसपास। सो अब जैसे मैंने बताया कि 16,850 का जो स्विंग लो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और अब यहाँ पर ये स्विंग लो को ब्रेक किया तो फिर क्या है कि ट्रेडिशनल टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से तो हमने देखा कि डाउन साइड का मोमेंटम एक्सेलरेट हो सकता है, और यहाँ पर elliottwave के हिसाब से भी हम देखें कि अगर फिफ्थ वेव के लिए नीचे जाएंगे तो हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो 0 टू 3 माइनस फोर करते हैं यहाँ पर। तो आप देखिए कि यहाँ पर 786 ये क्रूशियल सपोर्ट है, अगर इसको ब्रेक कर दिया देन वी माइट सी 580 या तो 370 के आसपास भी जा सकते हैं। सो ये मेरा प्रीफर्ड वेव काउंट है।
कि ये फोर्थ वेव का रिट्रेसमेंट था और अभी हम यहाँ पर फिफ्थ वेव के लिए नीचे जा सकते हैं। सो elliottwave के हिसाब से मुझे कहना हो तो अभी भी क्या है कि ये स्ट्रक्चर मुझे थोड़ा बेरिश ही लग रहा है। This is setup one sell actually. यहाँ पर फोर्थ वेव का रिट्रेसमेंट था और फिफ्थ के लिए नीचे जा सकते हो। और ट्रेडिशनल टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से भी जैसे हमने यहाँ पर देखा कि ये जो स्विंग लो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो, अभी भी प्राइस जो है जब तक 20 और 50 ईएमए के ऊपर कन्विंसिंगली क्लोज नहीं देता है तब तक हमें क्या है कि कोई एग्रेसिव पोजीशन क्रिएट नहीं करनी चाहिए। सो आई होप फ्रेंड्स ये सब चीज़ें जो मैंने आपके साथ डिस्कस की है it might help you in your trading. Thank you.